हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं बना रही हूँ seb ki sabzi और उसी की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली करने वाली हूँ। तो ध्यान से देखिएगा, वीडियो स्किप मत कीजिएगा। इसका टेस्ट खट्टा मीठा होता है और इसमें ज़्यादा सामान डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं 500 ग्राम सेब 200 ग्राम टमाटर और दो हरी मिर्च। तो अब सबसे पहले सारे सामान को अच्छे से धो लेंगे और धोने के बाद सेब को छिलका उतार कर इस तरीके से उसको मोटे मोटे पीस में काट लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने सेब को छील लिया है। अब मैं इनको मोटे मोटे पीस में कट कर लूँगी। तो इस तरीके से बीच वाला पार्ट निकाल देना है सेब का और अब इसके मोटे मोटे पीस इस तरीके से कर लेने हैं। तो यहाँ पर मैंने सेब कट कर लिया है। तो ये देखिए सेब मेरा तैयार है। तो और टमाटर का बना लिया है मैंने पेस्ट, हरी मिर्च को मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। अब मैंने एक कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में डाल दूँगी थोड़ा सा सरसों का तेल। तेल को अच्छे से पका लेंगे। तेल को गर्म अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें डाल देंगे सबसे पहले हम जीरा और तेज़पत्ता। जीरा चटकने के बाद इसमें डाल देंगे हम अपना टमाटर का पेस्ट। और अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और इसमें मसाले ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ नमक स्वाद अनुसार, हल्दी, धनिया पाउडर, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ी सी हींग और थोड़ा सा चाट मसाला। अब इन सब मसालों को अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे और जब तक हमारा टमाटर चिकनाई नहीं छोड़ देता है तब तक इसे अच्छे से पका लेंगे। देखिए मसाला जब तक चिकनाई नहीं छोड़ देता है तब तक उसे पकाना है। अब ये देखिए हमारे टमाटर की प्यूरी ने अच्छे से चिकनाई छोड़ दी है तो मसाला हमारा तैयार है। अब इसमें डाल देंगे हम अपने कटे हुए सेब। यहाँ पर मैंने सेब डाल दिए हैं। अब सेब को अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और थोड़ा सा डाल देंगे इसमें पानी। देखिए पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा डालना है। अगर आप ड्राई सब्जी बना रहे हैं तो पानी बिल्कुल भी मत डालिए और अगर हल्की सी ग्रेवी वाली बनाना चाहते हैं तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए, क्योंकि जब हम पकाएंगे तो सेब भी हल्का सा पानी छोड़ता है।
तो अब यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। देखिए सब्ज़ी खाने में बहुत टेस्टी लगती है, खट्टी मीठी लगती है और इसको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दस से पंद्रह मिनट में ये तैयार हो जाती है। तो अब इसे ढक देंगे और ढककर पाँच से दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएँगे। बीच में एक बार चेक कर लेना है कि हमारे सेब पके या नहीं। अगर सेब में आपको लगता है कि अभी थोड़े कच्चे हैं तो दोबारा ढककर दोबारा पकने दीजिए। तो ये देखिए यहाँ पर हल्के से ये अभी कच्चे हैं तो अभी इनको मैं दोबारा ढक दूँगी। पाँच से सात मिनट के बाद ये देखिए हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई है। इसे दो से तीन मिनट तक फुल फ्लेम पर पकाएँगे और गैस को बंद कर देंगे। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई है। अब ऊपर से डाल दिया है मैंने कटा हुआ बिल्कुल बारीक बारीक हरा धनिया। तो अब हमारी खट्टी मीठी seb ki sabzi तैयार है। गर्मा गर्म सर्विंग बाउल में निकाल रही हूँ खाने के लिए। तो आप सभी भी ट्राई कीजिए एक बार। सेब की khtti mithi sabzi खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, फटाफट से बन जाती है। जब कुछ समझ में ना आए तो सेब लीजिए, टमाटर लीजिए और फटाफट से बनाइए, खाइए और अपनी फैमिली को खिलाइए। आप सभी को मेरी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.